नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Modern Indian History का dayanand saraswati एंड Arya samaj. तो Arya samaj के हम फाउंडर देख रहे हैं dayanand saraswati, इनके बारे में और Arya samaj के बारे में हम देखेंगे इस टॉपिक में। Arya Samaj movement revivalist in form though not in content. तो जो Arya samaj मूवमेंट था वो कैसा मूवमेंट था? रिवाइवलिस्ट था, और बल्कि ये फॉर्म में रिवाइवलिस्ट था बट कंटेंट में नहीं। अब जैसे दो तरह से हमारे सोशल रिफॉर्म मूवमेंट हुए हैं, एक रिवाइवलिस्ट मूवमेंट, एक रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट। रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट में जैसे हमारे अलीगढ़ मूवमेंट, ब्रह्मो समाज, ये सब आते हैं जिनमें रिफॉर्म्स की बात की गई थी। लेकिन जैसे ये Arya samaj है, इसमें क्या है, रिवाइवलिस्ट अप्रोच को इन्होंने रखा था। इसका मतलब है कि जैसे बोलते थे कि वेदों की ओर लौटो, तो ये मतलब पुराने ही जो हमारे इंडियन कल्चर है, हिस्ट्री है, हमारे वेदास पुराण, उनकी ही बातों को दोबारा से रिवाइव करना चाहते थे। और इनका कहना था कि जो हमारे मॉडर्न, जो मॉडर्निटी की वजह से इनमें कुछ कुप्रथाएँ या कुरीतियाँ आ गई हैं, उससे हमें दूर करना होगा और अपने पुराने वेदों को ही रिवाइव करना होगा। इट्स फाउंडर dayanand saraswati और मूलशंकर, जिनका dayanand saraswati जी का ही नाम है Mulshankar, was born in the old Morvi state in Gujarat, ठीक है, इन अ ब्राह्मण फैमिली। तो ये मोरवी स्टेट गुजरात से बिलोंग करते थे और ब्राह्मण फैमिली में इनका जन्म हुआ था। He wandered as a ascetic for 15 years in search of truth. तो इन्होंने 15 सालों तक जो है एक ट्रुथ की या सत्य की खोज के लिए इधर उधर घूमते रहे। The first Arya Samaj unit was formally set up by him at Bombay in 1875। तो और पहली जो Arya samaj की यूनिट थी वो इनके द्वारा बॉम्बे में 1875 में सेटअप की गई। And later the headquarters of the Samaj established at Lahore. और बाद में इनका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ बना? लाहौर में। 1875 में बॉम्बे में इन्होंने Arya samaj की स्थापना की है और बाद में लाहौर को अपना हेडक्वार्टर बनाया। Dayanand view were published in the famous work Satyarth Prakash. तो यहाँ पर हमें दिखना होगा कि इनके जो एक पब्लिकेशन थी इनकी Satyarth Prakash the true exposition, इसमें इन्होंने जो इनके व्यूज़ थे dayanand saraswati जी के, इनको बताया गया था। His vision of India included a classless and casteless, uh, casteless society. Sorry, तो इनकी जो विजन थी इंडिया के बारे में वो कैसी थी कि एक क्लासलेस, जिसे हम मिडिल क्लास और अपर क्लास लोअर क्लास ऐसे डिवाइड कर देते हैं, तो ये क्लासेस में बांटना नहीं चाहते थे सोसाइटी को और ना ही कास्ट में बांटना चाहते थे। तो ऐसी इनकी विजन थी इंडियन सोसाइटी को लेकर। अ यूनाइटेड इंडिया, ये चाहते थे कि एक यूनाइटेड इंडिया हो and an India free from foreign rule, और एक ऐसा इंडिया जो फॉरेन रूल से फ्री हो। With Arya, Aryan religion being the common religion for all, और जो आर्यन रिलीजन हो वो सबके लिए एक कॉमन रिलीजन हो। He took inspiration from the Vedas, इन्होंने वेदास से जो है inspiration Lee and considered them to be the India's rock of ages, उन्होंने इसको जो वेदास हैं उनको क्या कहा? India's rock of ages, the infallible and the true original seeds of Hinduism. इन्होंने बोला कि ये जो है जो वेदास हैं वो क्या है, इनफेलिबल हैं और साथ ही साथ ओरिजिनल सीड्स ऑफ हिंदुइज्म के इसमें ही लाई करते हैं। He gave the slogan back to the Vedas, जैसे कि बोला था वेदों की ओर लौटो, उन्होंने स्लोगन दिया back to the Vedas. Dayanand slogan of back to the Vedas was a call for a revival of Vedic learning. तो जो इनका जो ये स्लोगन था बैक टू वेदास, ये एक तरह से कॉल था रिवाइवल ऑफ वैदिक लर्निंग का रिवाइव करने के लिए, ठीक है। Vedic purity of religion and not a revival of Vedic times. इन्होंने कहा था कि हमें जो है रिलीजन की प्योरिटी करनी होगी, वैदिक प्योरिटी ऑफ रिलीजन, जिस तरह से वैदिक टाइम पीरियड में प्योरिटी होती थी रिलीजन की, उस तरह से ही करनी होगी, ना कि हम जो है दोबारा से वैदिक टाइम्स को रिवाइव नहीं करना चाहते थे, बस ये वैदिक प्योरिटी चाहते थे उस टाइम की तरह। He accepted modernity and displayed a patriotic attitude to national problems. उन्होंने मॉडर्निटी को भी अपनाया और साथ ही जो पैट्रियोटिक एटीट्यूड है, देशभक्ति का एटीट्यूड है, नेशनल की मतलब पूरे नेशन की प्रॉब्लम्स के लिए पैट्रियोटिक एटीट्यूड को भी उन्होंने अपनाया। Dayanand had received education on Vedanta from a blind teacher named Swami Virjananda. और जो दयानंद जी थे उनको जो टीचर थे उनके, उनका नाम था स्वामी विरजानंदा, जो कि ब्लाइंड टीचर हैं मतलब उनके, और इन मथुरा वहाँ से इन्होंने वेदांता की टीचिंग ली है। Along with his emphasis on Vedic authority, he stressed the significance of individual interpretation of the scriptures and said that every person has the right to access to God. उन्होंने इसके साथ ही वैदिक अथॉरिटी पर एम्फेसिस करते हुए बोला कि he stress the significance of individual interpretation of the scriptures, कि हर एक जो इंडिविजुअल है उसका अपना इंटरप्रिटेशन है स्क्रिप्चर्स के लिए, वो अपनी तरह से इंटरप्रिटेशन करता है उनकी। And said that every person has the right to access to God, और हर एक इंसान के पास right to access to God है। He criticise later Hindu scripture such as Puranas. उन्होंने जो लेटर हिंदू स्क्रिप्चर्स थे जैसे पुरानास, उनको क्रिटिसाइज किया है। The ignorant priest for preventing Hinduism, और जो इग्नोरेंट प्रीस्ट होते थे जो हिंदुइज्म को परवर्ट करते थे, मतलब उसको गलत तरह से दिखाते थे, उनकी भी उन्होंने आलोचना की है। Dayanand strongly criticised the escapist Hindu belief in Maya illusion as the running theme of all physical existence and the aim of human life as a struggle to attain moksha through escape from the evil world to seek union with God. तो इन्होंने थोड़ी सी अपनी जो क्रिटिसाइज़ किया है जिन्होंने, जिन बातों को इन्होंने कि हिंदू बिलीफ है जैसे माया का, उसको इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया है। और उन्होंने बोला कि इस जो इविल है इससे हमें बचकर हमें जो गॉड है उनकी तरफ जाना चाहिए। Instead, he advocated that God, soul, and matter were distinct and eternal uh, entities, and every individual had to work out his own salvation in the light of eternal principles governing human conduct. तो ये तो इन कुछ बातें हैं इनके द्वारा जो कही गई हैं, हमारे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पर देखते हैं कि Dayanand launched a frontal attack on कि दयानंद जी ने जो है फ्रंटल अटैक किया किस पर? हिंदू ऑर्थोडॉक्सी पर, कास्ट रिजिडनेस पर, अनटचेबिलिटी पर, आइडोलेट्री, पॉलीथिज्म, इन सब की उन्होंने आलोचना की है। Belief in magic, charms, animal sacrifices, taboo on sea voyages, feeding the dead through जो श्रद्धाज एक्सेट्रा, तो इन्होंने श्राद्ध एक्सेट्रा, तो इन्होंने इन सब चीज़ों की आलोचना की है कि जैसे हिंदू में ऑर्थोडॉक्सी है, जो हिंदुज़्म में ऑर्थोडॉक्सी है उसकी कास्ट की जो रिजिडनेस है, कि रिजिडिटी है उसमें, उसकी भी उन्होंने आलोचना की है, अनटचेबिलिटी की और मूर्ति पूजन, आइडोलेट्री की, पॉलीथिज्म जो बहुत सारे भगवानों में विश्वास रखते हैं, और belief in magic, charms, animal की जो सेक्रीफाइस बलि वगैरह चढ़ती है उसमें भी उनकी आलोचना की है इन्होंने। और जैसे सी वॉयजेस को लेकर जो टैबू था कि अगर आप इसको क्रॉस करोगे सीज को तो आपका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, इस तरह के टैबूज़ की भी इन्होंने आलोचना की है। और जैसे जो डेथ के बाद जैसे श्राद्ध वगैरह करते हैं कि फीड करते हैं, मतलब एक तरह से टू अ डेड पर्सन, तो उसकी भी इन्होंने आलोचना की है। और उन्होंने हालांकि dayanand saraswati जी ने जो है चतुर्वर्णा सिस्टम को सपोर्ट किया है, जिसमें पर्सन की आइडेंटिटी जो है वो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र जो है ये होगी, लेकिन ये नोट बाय बर्थ, ये बर्थ से डिसाइड नहीं होगी। इन्होंने कहा है कि वो चतुर्वर्णा सिस्टम ठीक है, लेकिन ये नोट बाय बर्थ, बर्थ से ही ये मतलब रिजिड नहीं होना चाहिए, पर ये एक पर्सन की ऑक्यूपेशन और मेरिट के हिसाब से उसको मतलब ये चतुर्वर्णा सिस्टम डिसाइड होना चाहिए। Arya Samaj fix the minimum marriageable age at 25 years for boys. इन्होंने Arya samaj ने इंपॉर्टेंट है कि 25 इयर्स जो है वो बॉयज़ की एज मिनिमम फिक्स की थी और 16 इयर्स जो है गर्ल्स के लिए फिक्स की थी। और उन्होंने कहा है Swami Dayanand once lamented the Hindu race as the children of children, the children of children. इनके कुछ गाइडिंग प्रिंसिपल्स हैं Arya samaj के, आ, ये हम नहीं देखेंगे। इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। Arya samaj ने बोला कि social ideals compromise among others, the fatherhood of God, brotherhood of man, equality of sexes, absolute justice, fair play between man and man and the nation and nation. इनको मतलब इन्होंने प्रमोट किया है जो सोशल आइडियल्स हैं इन्हें, और इंटरकास्ट मैरिजेस को, विडो मैरिज को भी इन्होंने एनकरेज किया है। इनके समय के और जो है रिफॉर्मर्स वो हैं केशव चंद्र सेन, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, रानाडे देशमुख etcetera. Arya Samaj came to be known as social service it rendered in times of calamity such as earthquake. Arya Samaj को इस लिए भी जाना जाता था क्योंकि ये सोशल सर्विस जो करते थे नेचुरल कैलेमिटीज़ के टाइम, जैसे कैलेमिटीज़ के टाइम जैसे अर्थक्वेक हो गया, फेमाइन, फ्लड्स, इनके टाइम, और जो प्रमोटिंग एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए जो स्टेप्स लेते थे उसके लिए भी इनको इनकी जो है चर्चा होती थी। इसके बाद है कि जो दयानंद की डेथ हो जाती है 1883 में, और इसके बाद इनके जो इलस्ट्रियस मेंबर्स हैं उनके द्वारा आगे जो है समाज को कैरिड किया जाता है। Dayanand Anglo Vedic college DAV college establish हुआ था 1886 में एट लाहौर। इंपॉर्टेंट है कि दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज जो है डीएवी कॉलेज फ़र्स्ट जो है एस्टेब्लिश हुआ था 1886 में लाहौर में। पर जो है इसमें भी डिफरेंस ऑफ़ ओपिनियन आता है टू ग्रुप्स में in the Samaj arose over the curriculum of the DAV college. इसमें सर्कुलम जो होता है डीएवी कॉलेज का उस पर दो दो गुटों में एक तरह से डिफरेंस ऑफ़ ओपिनियन हो जाता है। तो जो एक ग्रुप था वो नोन एज कॉलेज पार्टी बन जाता है। अमंग who leaders like इसमें लाला हंसराज, लाला लाज, Lala Lal Chand, Lala Lajpat Rai and other was the Mahatma party. और दूसरा क्या है जो है महात्मा पार्टी है दूसरी। और इसमें गुरु दत्ता विद्यार्थी, लाला मुंशी राम ये सब होते हैं। अब इसमें देखो जो कॉलेज पार्टी वाला ग्रुप है वो क्या फेवर करता है कि government curriculum and English education to meet the economic professional needs. तो कॉलेज पार्टी वाला ग्रुप फोकस करता है कि आपको गवर्नमेंट सर्कुलम होना चाहिए और इंग्लिश एजुकेशन होनी चाहिए उसमें इकोनॉमिक और प्रोफेशनल नीड्स को मीट करने के लिए। लेकिन जो महात्मा पार्टी वाला ग्रुप है वो बोलता है कि स्टडी ऑफ़ संस्कृत और वैदिक फिलोसफी होना चाहिए, ट्रेडिशनल और एंशियंट गुरुकुल्स की तरह होना चाहिए, ठीक है। लेटर the issue बाद में ही देखो क्या होता है इनके बीच में कि वेजिटेरियनिज्म पर भी एक पॉइंट ऑफ़ कंटेंशन बन जाता है, ठीक है। कॉलेज पार्टी जो है had nothing against non vegetarians, तो कॉलेज पार्टी जो है ये थोड़े से मतलब ओपन माइंडेड होते हैं, देखो इंग्लिश एजुकेशन भी लाना चाहते हैं, इनको मतलब वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियनिज्म से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये कहते हैं कि जो डाइट है वो एक पर्सन की मतलब अपनी चॉइस है और it was not mention in the principle of the Samaj, और ऐसा प्रिंसिपल ऑफ़ समाज में भी नहीं लिखा गया। लेकिन जो महात्मा पार्टी होती है ऑन the other hand ये आ, कहते थे कि जो मतलब Arya samaj में मतलब कि आर्यंस बीइंग स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन होने चाहिए और Arya samaj स्प्लिट हो जाता है इस कारण कब? 1893 में 1893 में देखिए Arya samaj में क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है। ओके, फिर नेक्स्ट देखो बोला गया college party retained control over the DAV college. तो जो कॉलेज पार्टी होती है इनका कंट्रोल रहता है डीएवी स्कूल और कॉलेजेस पे, वाइल जो Arya Pratinidhi Sabha Punjab and majority of local Arya Samaj branches were taken over by Mahatma party. तो महात्मा पार्टी के द्वारा जो आर्य प्रतिनिधि सभा होती है Punjab and major majority of local Aryan Samaj branches हैं वो महात्मा पार्टी के साथ चल जाती हैं। Swami Shraddhanand open the Gurukul in 1900 at Gujranwala. और इसी तरह से जो स्वामी श्रद्धानंद होते हैं इन्होंने गुरुकुल ओपन किया 1900 में गुजरांवाला में।
और बाद में जो ये गुरुकुल है, ये मूव कांगड़ी नियर हरिद्वार, यहाँ पर इसको मूव कर दिया जाता है is the name of Gurukul Kangri. और इनको नेम क्या देता है, गुरुकुल कांगड़ी नेम मिल जाता है, जो इन्होंने गुरुकुल ओपन किया था 1900 में 1902 में इसको कांगड़ी में शिफ्ट कर दिया है, कांगड़ी जगह पर हरिद्वार के पास। The Gurukul aimed at providing an indigenous alternative to Lord Macaulay's education. अब यहाँ पर ये जो गुरुकुल है ये इंडिजीनियस अल्टरनेटिव देता है कि कैसे मतलब हमारी जो भारतीय अपने ही जैसे गुरुकुल में शिक्षा दी जाती थी उसी तरह से अगेंस्ट किसके, जैसे लॉर्ड मैकॉले ने जो इंग्लिश एजुकेशन पॉलिसी दी थी, जो एजुकेशन देती थी इंग्लिश एजुकेशन पे फोकस करती थी ज़्यादातर, उसका एक अल्टरनेटिव इन्होंने दिया है गुरुकुल वालों ने, ठीक है, इन्होंने इंडिजीनियस अल्टरनेटिव दिया है। और किस तरह से ये, अब देखो ये कैसे शिक्षा देते, वैदिक लिटरेचर पढ़ाते थे, इंडियन फिलोसफी पढ़ाते थे, इंडियन कल्चर पढ़ाते थे, as well as modern sciences and research को भी इन्होंने थोड़ा बहुत महत्व दिया था। The Gurukul believed in radical social reform, और गुरुकुल बिलीव करता था रेडिकल सोशल रिफॉर्म में, और it founded the Kanya Mahavidyalaya at Jalandhar in 1896। तो जो एक गुरुकुल होते हैं महात्मा पार्टी वाले, जिन्होंने गुरुकुल चला होता है, ये कन्या महाविद्यालय एट जालंधर 1896 में खोलते हैं। और इसमें जो है एजुकेशन ऑफ जो विडोज़ है, एजुकेशन फॉर विडोज़, इसको प्रमोट किया जाता है। और इस तरह से जो Arya samaj है वो सेल्फ रिस्पेक्ट और सेल्फ कॉन्फिडेंस देता है हिंदूज़ को, to undermine the myth of superiority of whites and western culture, कि मतलब अब इस मिथ को तोड़ने के लिए वो उनको थोड़ा सेल्फ रिस्पेक्ट देता है, कॉन्फिडेंस देता है कि वाइट जो है उनकी सुपीरियरिटी नहीं है, वेस्टर्न कल्चर सुपीरियर नहीं है, मतलब इनके जो एफर्ट्स हैं इनसे ये सामने निकल कर आता है। In its zeal to protect the Hindu society from the onslaught of Christianity and Islam, the Samaj started Shuddhi. और इसी तरह से जो इन्होंने अपनी हिंदू सोसाइटी को क्रिश्चियन से और इस क्रिश्चियनिटी से और इस्लाम से बचाने के चक्कर में क्या करते हैं, इन्होंने एक शुद्धि प्यूरिफिकेशन मूवमेंट चलाया है to convert reconvert to Hindu fold the converts of Christianity and Islam, कि जो लोग क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में जो जिन्होंने अपना धर्म परिवर्तन कर दिया है वो वापस किस तरह से हिंदू रिलीजन अपना ले, किसके द्वारा, शुद्धि या प्यूरिफिकेशन मूवमेंट, प्यूरिफिकेशन मूवमेंट जो इन्होंने चलाया था उसके द्वारा। An aggression campaign of Shuddhi led to increasingly uh, increasing communalization, communalization of social life during the 1920s. तो जैसे अब इन्होंने रिलीजन के हिसाब से अब देखो थोड़ा सा सोसाइटी बढ़ जाएगी अब ये, क्योंकि ये कोशिश करेंगे कि हिंदू रिलीजन को अपना लें लोग, ठीक है, जिन्होंने क्रिश्चियनिटी या इस्लाम को अपना लिया है, तो थोड़ा सा एग्रेसिव हो जाएगा मूवमेंट, ठीक है। तो जिससे क्या है कम्युनलाइजेशन जो कम्युनिटी के बेस पर बढ़ती है सोसाइटी, कम्युनलाइजेशन जो है वो थोड़ा बढ़ जाएगा। कब, 1920 में, 1920s में। Later snowballed into communal political consciousness, और इसी तरह से बाद में इसको कम्युनल पॉलिटिकल जो कॉन्शियसनेस है वो बढ़ जाएगी।
और इसी के बाद क्या है, जो शुद्धि मूवमेंट है also attempted to uplift those regard as regarded as untouchables and outside the caste system of Hindus into pure caste Hindus. तो इन्होंने जो शुद्धि मूवमेंट चलाया था, इनको भी इन्होंने अपलिफ्ट करने की कोशिश की है, जिनको अनटचेबल्स माना जाता था, या फिर outside caste system of Hindus into pure caste Hindus, तो इन्होंने भी इनको प्योर कास्ट हिंदूज की तरह बोला है। ठीक है, तो Arya samaj में इतना ही।